कन्या राशि की बात करते हैं। कन्या राशि के लिए साल 2024 कैसा रहने वाला है, चाहे उनके कार्य क्षेत्र की हम यहाँ पर बात करें, आय की हम यहाँ पर बात करें, उनके स्वास्थ्य की हम यहाँ पर बात करें, विवाह को लेकर पारिवारिक जीवन उनका कैसा रहेगा, ये तमाम चीज़ें आचार्य जी से जानते हैं। आचार्य जी, कन्या राशि के जातकों के लिए नया साल क्या कुछ लेकर आने वाला है?
जी, जैसे कि कन्या राशि के विषय में बता दें कि कन्या राशि काल पुरुष की जो है छठे नंबर की राशि है। कन्या मिथुन योर बुधा, कन्या राशि के अधिपति कौन है? बुध हैं, मिथुन और कन्या के। तो कन्या राशि का इस साल कैसा रहेगा उससे पहले कुछ बेसिक बातें बता दूं। बेसिक बातें ये हैं कि इस साल दो हज़ार इक्यासी संवत्सर यानी कालयुक्त नामक संवत्सर है। पूजा पाठ में ये प्रयोग आपका संवत्सर नाम से हो सकता है, पिंगल नामक कहीं कहीं संवत्सर जो है तो प्रयोग करेंगे। इस साल टोटल चार ग्रहण है, दो सूर्य ग्रहण और दो चंद्र ग्रहण, और जिसमें से भारत देश में ये चारों ग्रहण कहीं भी नहीं दिखाई देंगे, ना कहीं दृश्य होंगे। इस साल के जो राजा हैं वो मंगल हैं, मंत्री हैं शनि। तो यह आपका साल ऐसा है। अब बात करते हैं कन्या राशि के, तो ये बात बता दूं पहले कि बेसिक चीज़ें आपकी जो होंगी वो आपकी परमानेंट कुंडली से ज़्यादा घटित होंगी। यह सिर्फ जो है आपका गोचर है जो थोड़ा सा प्रभाव आपको जीवन में ज़रूर देता है। तो मेन मेन ग्रहों की बात कर लेते हैं। जैसे कि काल पुरुष की कुंडली में आपकी छः नंबर की राशि है, तो आपके राशि में ही पूरे वर्ष केतु बैठे रहेंगे लगन में। और बात करें शनि की, तो शनि आपके जो है कुंभ राशि में षष्ठम हाउस में रहेंगे। बात करें आपके जो है राहु की, तो राहु आपके मीन राशि में सप्तम में रहेंगे। बात करें बृहस्पति की, तो बृहस्पति आपके अष्टम में मेष राशि में रहेंगे। इस कुंडली में सबसे ज़्यादा जो ध्यान देना है वो ध्यान देना है स्वास्थ्य का, क्योंकि शनि जो बैठे हैं षष्ठम में, जहाँ से बीमारियाँ उत्पन्न करते हैं, और अष्टम में उनकी तीसरी दृष्टि पड़ रही है, और तीसरी दृष्टि उनकी सबसे ज़्यादा अरिष्टकारी होती है। तो अष्टम में बृहस्पति बैठे हुए हैं। मई तक विशेष आपको ध्यान देना है। मई के बाद कुछ स्थिति संभलेगी, चूँकि बृहस्पति जो है भाग्य स्थान पे जाएंगे। हालांकि वो अपने शत्रु राशि पे जा रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा स्थिति संभलेगी और वहाँ पे बैठ करके वो आपके पंचम हाउस में देखेंगे, तो ये स्थिति थोड़ी ठीक रहेगी। और वहाँ से बैठ करके वो जो है आपके लगन को भी देखेंगे, तो ये स्थिति आपकी जो है ठीक रहेगी। तो आपने क्या ध्यान देना है, एक तो स्वास्थ्य का बहुत ध्यान देना है, क्योंकि केतु लगन में है, राहु आपके सप्तम में है और राहु की सीधे दृष्टि आपके लगन में जा रही। तो एक तो पार्ट जो दंपति जीवन है, अपने व्यवहारिकता में और अपने चरित्र में विशेष ध्यान रखेंगे, क्योंकि राहु मतिमंद और कुंद करता है, एक बात। दूसरी बात यह है कि राहु और केतु यदि लगन और सप्तम में हो गए तो मैरिड लाइफ, जो प्रेम प्रसंग वाले व्यक्ति हैं उनके लिए भी ये घातक है, बहुत ही ज़्यादा हानिकारक है। और साथ में जो नवविवाहित हैं उनके लिए भी घातक है। तो ये इस चीज़ का विशेष ध्यान देंगे। बात कर लें शिक्षा की, तो शिक्षा का मामला आपकी मई तक तो जो है कठिन है। मई के बाद स्थिति आपकी जो है बेहतर बनेगी जब आपके बृहस्पति भाग्य स्थान पे आकर के पंचम में दृष्टि डालेंगे। तो जो नॉर्मल विद्यार्थी हैं उनके लिए भी, जो शोध करता हैं, जो सर्च कर रहे हैं, जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे रहे हैं, उनके लिए भी बहुत बढ़िया है। बात कर लें यदि आपके प्रॉपर्टी फील्ड के लिए, तो प्रॉपर्टी फील्ड के लिए पूरे वर्ष भर ये समय आपका ठीक ठीक है, नहीं बहुत ज़्यादा अरिष्ट कह सकते, नहीं बहुत ज़्यादा कुछ ऐसा कह सकते कि ये ख़राब है। अब बात करें आपकी यात्रा की, तो यात्राएं आपकी होंगी क्योंकि शनि की सप्तम दृष्टि आपके जो है व्यय स्थान पे पड़ रही है, लेकिन अपने आप जेब को थोड़ा संभाल करके ही यात्रा करेंगे। इसके बाद जो है बात कर लें आपके व्यापारिक दृष्टिकोण से, तो व्यापारिक दृष्टिकोण से देखिए राहु सप्तम में बैठा है, जिनका विदेश में व्यापार चल रहा है उनके लिए ठीक है, अच्छी आयात और निर्यात का कार्य होगा, लेकिन थोड़ा सा सावधानी बरतें क्योंकि राहु में बारंबार कहूँगा कि राहु जब आता है तो व्यक्ति की मति, व्यक्ति का विवेक, व्यक्ति की कुंद कर देता है। और कहते हैं कि जब मति व्यक्ति की कुंद हो जाती है तो कहते वो कहावत है कि जाको प्रभु दुख दारुण दीन्हा ताकि मति पहले हर लीना। जिस व्यक्ति को भी भगवान को दुख दारुण देना होता है तो सबसे पहले आपकी सूक्ष्म चीज़ों पे वार करता है, मन, बुद्धि, विवेक। जब यह आपकी नष्ट होती तभी वहीं से अहंकार आपका जागृत होता है। तो इन चीज़ों को ध्यान देते हुए आपको विशेष ध्यान देना है। आपकी राशि पे कोई ढैया, कोई साढ़े साती नहीं है, लेकिन ये जो मैंने राशि बताई इन राशियों में पूरे साल ये ग्रह रहेंगे, सिर्फ परिवर्तन होगा। अप्रैल 30 के बाद जो है आपका बृहस्पति जो मेष से वृष में जाएगा। अब यदि बात कर लें कि आप अब उपाय क्या करें, तो सबसे पहले मैं दंपति जीवन वालों को कहूं कि वो उपाय करेंगे, सीधे जाकर के उनको जुड़ना है गजानन गणेश और भगवान विष्णु से। और जिन दंपति के जीवन में कलह क्लेश की स्थिति उत्पन्न हो वो सीधे माता गौरी का मंत्र जपेंगे। क्या? ओम हे गौरी शंकरार्धांगी यथा तुम शंकर प्रिया तथा माम कुरु कल्याणी कांत कांताम सुदुर्लभाम। और गणपति अथर्वशीर्ष का पाठ करें, भगवान विष्णु और राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें, निश्चित रूप से यह 2024 उनके लिए बहुत ही अच्छी तरह से फलीभूत होगा।
साथ ही साथ आचार्य जी, इनके प्रतिशत की बात करें तो ये साल का कैसा रहेगा?
हाँ, प्रतिशत यदि मैं कहूँ तो इस राशि वाले जो कन्या राशि वाले व्यक्ति हैं इनका लगभग पैंसठ प्रतिशत जो है अच्छा है और पैंतीस प्रतिशत इनका जो है अरिष्टकारी, यानी पैंसठ प्रतिशत शुभता लिए हुए है और आपका पैंतीस प्रतिशत जो है यह अशुभ लिए हुए। तो जो आपका अशुभ है, यदि आप धर्म से, अपने पूजा पाठ से, इन मंत्रों से आप यदि जुड़ते हैं तो निश्चित रूप से आपका जो है बहुत अच्छा होगा।
जी बिल्कुल, तो कन्या राशि वालों के लिए जो नया साल है वो अच्छा रहने वाला है। हालांकि स्वास्थ्य को लेकर आपको थोड़ा सा चिंतित यहाँ पर रहना पड़ेगा, ऐसे में स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखिए। और साथ ही साथ आचार्य जी ने जो उपाय यहाँ पर आपको बताए हैं उन उपायों को ज़रूर आप अपनाइए, थोड़ा धार्मिक रास्ता अपनाइए, निश्चित तौर पर आपको लाभ प्राप्त होगा।